पूकू टीवी खेल थी और उसे बर्बाद कर देती अपसर वो घास मिट्टी से उखाड देती और सारी घास सूप जाती फिर एक दिन घास से हिर्नी से बात करने के बारे में सोचा हिर्नी सुनो अपनी ये पूरी हरकते बंद कर दो कौन बोल रहा है मैं हूँ घास तो अब तो मुझे पैचानती भी नहीं तुम बोल कैसे सकते हो जब जरूरत हो तो मुझे बोलना पड़ता है तुम हिर्नी बहुत शैतान हो मैंने ये कभी नहीं कहा के हमें मत खाओ बेशक सारी घास खालो पर बरबाद मत करो क्या तुम किस बारे में बात कर रहे हो तुम अपनी चैतानी बंद करो जो मुझे अच्छा लगेगा मैं वही करूँगी फिर एक दिन हिर्नी अकसर जो किया करती थी कर रही थी एक शेर्नी जंगल के अंदर आई वो शेर्नी कई दिनों से भूपी थी जैसे ही हिर्नी ने उससे दूर से देखा उसके पैर कापने लगे ओ नई वो शेर्नी भूखी है अब मैं क्या करूँ अब मैं क्या करूँ मैं उससे नहीं बच सकती हिर्नी यह क्या है चल्दी करो इससे पहले शेरनी तुमें देखे चल्दी उसकोने में चली जाओ जहां कि घास तुमने अभी बरबाद नहीं की जाओ जाकर छुप जाओ मैं बच गई शुक्रिया घास तुमने मुझे बचा लिया तुम सही थे मुझे खुद को बदलना चाहिए तो आज हमने ये सीखा कि हमें हमेशा अपने खाने की इज़त करनी चाहिए एक बार एक जंगल में एक हिरनी अपने प्यारे से बच्चे के साथ रहती थी लेकिन कुछ समय बाद ही हिरनी बिमार हो गई तो उसने अपने बच्चे को अपने भाई के पास भेजने का फैसला किया जो पास कही जंगल में रहता था लेकिन परेशानी ये थी कि वो जंगल बहुत खतरनाक और अंधेरे से भरा था वहाँ पर सभी तरह के जंगली जानवर रहा करते थे उस छोटे से हिरनी के बच्चे को जंगल की दूसरी तरफ कौन लेकर जाता फिर हिरनी ने बैल के बारे में सोचा जो उसके बच्चे का सबसे अच्छा दोस्त था बोलो बेहन तुम्हारा यहां कैसे आना हुआ भाई बैल मैं चाहती हूँ के तुम मेरे बच्चे को जंगल की दूसरी तरफ ले जाओ मेरे भाई के पास तुम बहुत ताकतवर हो तुम ये काम पक्का कर पाओगे मैं? लेकिन मैं तो वहाँ पहले कभी नहीं गया प्लीज भाई मैं सिर्फ तुम्हें ही जानती हूँ मेरे मरने से पहले मैं अपने बच्चे को सुरक्षित हाथों में देखना चाहती हूँ ठीक है अगर तुम इतना कह रही हो तो लेकिन मैं कल से वेरे ही निकलूँगा ताकि हम सवेरे जंगल को रोष्णी में ही पार कर सकें ठीक है? ठीक है मैं फॉन को तयार रखूंगी क्या मैं भी चल सकता हूँ? तुम? पर तुम्हारा ध्यान कौन रखेगा? ओ-ओ, मैं अपना ध्यान खुद रख सकता हूँ और मैं फॉन का भी ध्यान रखूंगा मैं भी तो फॉन का दोस्त हूँ, मैं भी चलूँगा ठीक है, तो कल सूरज निकलने से पहले तयार रहना चलता हूँ मा ठीक है बच्चे, मेरे बच्चे, खुश रहना खरगोश, तुमने ये क्यूं कहा कि तुम फॉन के सबसे अच्छे दोस्त हो फॉन तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त कौन है ये कैसे बता सकता है? क्या तुम इसकी तरह कमजोर जानवर को अपना सबसे अच्छा दोस्त बनाना चाहते हो मैं तुम्हें सुरक्षित रख सकता हूँ मैं तुम्हें बचा सकता हूँ क्या हुआ बुल नै अल विदा फॉन और मुझे माफ कर दिना खुश रहना और आपना ख्याल रखना ठीक है ओ फॉन तुम यहाँ अकेले क्या कर रहे हो तुम्हारे माता पिता और तुम्हारे परिवार के और बे हिरनों का जुंड उन पेड़ों के पीछे तुम्हारा इंतजार कर रहा है चलो जल्दी आओ ओ, हिरनों का जुंड ये दू दावत ही हो जाएगी मेरी ये पतला दुबला हिरन का बच्चा इसका क्या करूँगा मैं शुक्रिया खरगोश तुमने मेरी जान बचा ली तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो